Hello friends, आप सभी का स्वागत है हमारे कुकिंग चैनल में। फ्रेंड्स, इस लॉकडाउन में Raksha Bandhan की मिठाई मैं घर पे ही बना रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी कुछ ऐसा ही सोच रहे हैं तो इस नारियल की बर्फ़ी को ज़रूर ट्राई कीजिए। ये नारियल की बर्फ़ी बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में झटपट बनके तैयार भी हो जाती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो देर किस बात के फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। Let's get started. नारियल की बर्फ़ी बनाने के लिए हम सबसे पहले एक पैन गरम कर लेंगे। पैन के गरम होते ही हम इसमें 2 टेबल स्पून घी डाल लेंगे। घी के गर्म होते ही हम इसमें डाल लेंगे फ्रेश नारियल का बुरादा। हमने यहाँ पर 2 कप नारियल का बुरादा लिया है। अब हम फ्रेश नारियल के बुरादे को 5 मिनट के लिए भून लेंगे। इसे लो मीडियम फ्लेम में भूनना है। ध्यान रखिए, इसे लगातार चलाते रहना है। 5 मिनट कंप्लीट हो चुकी है और ये नारियल का बुरादा बहुत ही अच्छे से भुन गई है। अब हम इसमें डालेंगे बॉईल किया हुआ 1 कप मिल्क। अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इसे। अब हम डालेंगे हाफ कप क्रीम। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्रीम ऐड करने से नारियल बर्फ़ी की टेक्सचर बहुत ही अच्छी आएगी। अब हम इसमें डालेंगे 1 कप मिल्क पाउडर। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़ा सा केसर। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। केसर के ऐड करने से हमारे नारियल के बर्फ़ी में लाइट येलोइश कलर भी आ जाएगी, साथ ही साथ बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आएगी। लगातार हमें इसे चलाते रहना है। अब हम इसमें डालेंगे Powered Sugar. हमने यहाँ पर 1 कप Powered Sugar लिया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लें। मिल्क के हल्का सा सूख जाने के बाद ही हम Powered Sugar ऐड करेंगे। अब हम इसके सूख जाने तक इसे अच्छे से पका लेंगे। गैस का फ्लेम लो मीडियम ही रखें। हमें इसे चलाते हुए ही गाढ़ा करना है, वरना नीचे जल सकता है। आप देख सकते हैं ये मिक्सचर अब गाढ़ा हो चुकी है। थोड़ी देर और हमें इसे पका लेंगे। आप देख सकते हैं अभी ये मिक्सचर जमने वाली कंसिस्टेंसी में आ चुकी है। अब हम इसे किसी भी प्लेट में निकाल के जमा लेंगे। नारियल बर्फ़ी को हम जमाने के लिए हम एक प्लेट ले लेंगे। प्लेट में घी लगा के हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि बर्फ़ी चिपके ना। अब हम इस प्लेट में गरम-गरम बर्फ़ी का मिक्सचर डाल लेंगे।
अब हम इसे स्प्रेड करके इस तरीके से प्रेस करके अच्छे से इवन कर लेंगे। इस प्रोसेस को आप हाथ से भी कर सकते हैं। अच्छे से इवन करने के बाद हम इसे रेक्टेंगुलर शेप में कन्वर्ट कर लेंगे। साइड से भी हम अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से रेक्टेंगुलर शेप में आ चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ बादाम। बादाम को हम अच्छे से स्प्रेड करके सेट कर लेंगे। आप कोई भी अपना फेवरेट ड्राई फ्रूट्स डाल के डेकोरेट कर सकते हैं। अब मैं डाल लूँगी हल्का सा बादाम का डस्ट। बादाम का डस्ट डालने से लुक भी अच्छी आएगी, साथ ही खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगी। आप देख सकते हैं नारियल की बर्फ़ी बहुत ही अच्छे से डेकोरेट हो चुकी है। अब हम इसे कट कर लेंगे। मैं नारियल की बर्फ़ी को क्यूब्स में कट कर रही हूँ। आप चाहें तो आप अपने मनपसंद शेप में कट कर सकते हैं। नारियल बर्फ़ी को कट करने के बाद हम इसे सेट होने के लिए 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख लेंगे। 10 मिनट के बाद हम फ्रिज से निकालेंगे। वाह, आप देख सकते हैं नारियल की बर्फ़ी कितनी अच्छे से सेट हो चुकी है। साथ ही दिखने में भी बहुत ही अच्छी लग रही है और बहुत ही टेस्टी भी बनी है। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही आसान नारियल की बर्फ़ी घर पे बनाना। तो इस रक्षाबंधन में आप भी इस नारियल की बर्फ़ी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। होप आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। ऐसी ही रेसिपी वीडियो और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही लाइक शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.